हेलो एवरीवन, आज हम आ गए हैं गुड़गांव की बंजारा मार्केट को एक्सप्लोर करने के लिए। पहले यह मार्केट गुड़गांव के सेक्टर 62 में लगती थी, वहाँ से शिफ्ट होके अब यह मार्केट गुड़गांव के सेक्टर 65 में लगने लगी है, जो घाटा गांव बनी मंदिर गौशाला के पीछे लगती है। यहाँ पर आपको वही शॉप्स कीपर देखने को मिल जाएंगे जो सेक्टर 62 में अपनी शॉप्स लगाते थे। अभी ये मार्केट और जो यहाँ की दुकानें हैं वो प्रॉपर तरीके से बन के तैयार नहीं हुई है, इसीलिए आपको यहाँ पे सामान बिखरा हुआ देखने को मिल सकता है। इस शॉप पे आपको होम डेकोर के लिए मेटल के आइटम्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि लैम्प, बर्ड हाउस, टेबल। थोड़ा आगे चलने के बाद हमें मिरर फ्लावर वेज देखने को मिले, जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। इस दुकान के शॉपकीपर ने इनका प्राइस हमें बाईस सौ का बताया था। आफ्टर डिस्काउंट ये आपको सोलह सौ से सत्रह सौ का पड़ जाएगा। इस दुकान के थोड़ी ही आगे चलने के बाद आपको ज़मीन पर बहुत सारी वॉल आर्ट पेंटिंग्स देखने को मिलेंगी, जो कि इन्होंने ज़मीन पर ऐसे ही रखी हुई थी। ये पेंटिंग्स दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। इसकी बाजू वाली शॉप पे आपको अपने लिविंग रूम के लिए मुड्ढा चेयर और सोफ़ा बेंचेस देखने को मिल जाएंगी। इसका प्राइस इन्होंने हमें तीन हज़ार बताया था। इसके बाद हम गए अगली शॉप पे, जहाँ पे हमें होम डेकोर के लिए फ्लोर लाइट लैंप्स देखने को मिली। इनका प्राइस इन्होंने हमें तीन हज़ार बताया था और ये डिस्काउंट देने के लिए भी तैयार थे। यहाँ पे आपको मेटल आयरन प्लांट स्टैंड भी मिल जाएगा। इस दुकान के जस्ट सामने ही एक भैया इंडोर प्लांट्स लेके खड़े हुए थे। इन भैया के पास दो तरीके के बैम्बू प्लांट्स थे, एक spiral stick lucky bamboo plant, दूसरा ventro lucky bamboo straight plant. Straight वाले का प्राइस इन्होंने हमें डेढ़ सौ के दो बताया था। आफ्टर डिस्काउंट इन्होंने हमें सौ की दो स्टिक दे दी थी। और स्पाइरल वाले का प्राइस इन्होंने हमें डेढ़ सौ की एक स्टिक बोली थी, लेकिन बाद में इन्होंने हमें सौ रुपये की एक स्टिक लगा दी। इसके बाद हम गए इसकी बाजू वाली शॉप पे, जहाँ पे पहले मैंने जाने के बाद अपनी वीडियो बनाई। ये वुडन फ्रेम मिरर इन भैया ने हमें पाँच हज़ार का बोला था। इस शॉप पे आपको और भी लकड़ी के आइटम्स देखने को मिल जाएंगे। इसके बाद हम गए दूसरी दुकान पे, जहाँ पे आपको फ्रेम में रखने के लिए काफ़ी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे हमने पूछा था इस लाफिंग बुद्धे का प्राइस, इसका प्राइस इन्होंने हमें पच्चीस सौ बताया था और कृष्ण राधा की मूर्ति का प्राइस इन्होंने हमें बाईस सौ बताया था।
और ये भैया भी डिस्काउंट देने के लिए तैयार थे। और साथ ही आपको मेटल फ्रेम का मिरर देखने को मिल जाएगा। और ये पाइनएप्पल का जोड़ा आपको पाँच सौ रुपये का मिल जाएगा। इसके बाद हम गए फ्लावर शॉप पे, जहाँ पे हमें ये पॉट और ये फ्लावर्स पसंद आ गए थे। ये खाली फ्लावर पॉट इन भैया ने हमें साढ़े सात सौ का बोला था, लेकिन बाद में इन भैया ने ये हमें पाँच सौ का लगा दिया था। इस शॉप पे आपको डिफरेंट टाइप के आर्टिफिशियल प्लांट्स और आर्टिफिशियल फ्लावर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसके प्राइस इन भैया ने अलग-अलग बताए थे। फ्लावर का प्राइस इन भैया ने हमें बंचेस में साढ़े तीन सौ का बोला था। और यहाँ पे हर प्लांट और फ्लावर का प्राइस इन्होंने अलग-अलग बताया था। इस दुकान के अंदर आपको ग्रास बॉल्स भी मिल जाएंगी, जिनके अंदर आप लैंप लगा के इन्हें हैंग कर सकते हैं। ये बॉल्स मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी। इनका प्राइस इन भैया ने छः सौ बोला था। इस दुकान के अंदर आपको बहुत सारी आर्टिफिशियल चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ये दिखने में लग तो बहुत प्यारी रही थी, पर मुझे इनका प्राइस थोड़ा ज़्यादा लग रहा था। इस फ्लावर का प्राइस इन भैया ने मुझे पाँच सौ बोला था और ऑरेंज वाली ग्रास का प्राइस तीन सौ बताया था। इसके बाद हम गए अगली दुकान पे। कैक्टस वाला फ्लावर पॉट लिया। इन्होंने ये फ्लावर पॉट हमें दो सौ का बोला था, फिर डिस्काउंट करके सौ का दे दिया था। और आपको यहाँ पे अपनी किचन के लिए क्रॉकरी आइटम्स मिल जाएंगे, साथ ही पंपकिन कैंडल होल्डर भी मिल जाएगा। इस बार इस बंजारा मार्केट में इतना कुछ खास देखने को हमें मिला नहीं। बंजारा मार्केट काफ़ी खाली खाली लग रही थी, शॉप्स भी इतनी ज़्यादा नहीं थी। इस बार हमें यहाँ पे चीनी मिट्टी से बनी हुई चीज़ें ज़्यादा देखने को मिली। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्कोप है, अगर आपको बार्गेनिंग करनी आती है तो आप काफ़ी बेहतरीन चीज़ों को कम दामों में ख़रीद सकते हैं। इस दुकान के बिल्कुल सामने ही आपको नारियल पानी की एक स्टॉल दिख जाएगी, जहाँ पे जाके हमने नारियल पानी पिया, क्योंकि हमारा गला बहुत ज़्यादा सूख चुका था बार्गेनिंग कर कर के। इस नारियल पानी की स्टॉल के लेफ़्ट साइड में ही आपको वाटर फाउंटेन की शॉप देखने को मिलेगी। इनके पास आपको अलग-अलग तरह के वाटर फाउंटेन्स मिल जाएंगे। इन बाहर रखे हुए वाटर फाउंटेन का प्राइस इन भैया ने हमें आठ हज़ार बोला था, लेकिन बाद में इन्होंने बोला कि ये हमें छः हज़ार तक के दे देंगे, जिन्हें आप अपने घर में, घर के गार्डन में, ऑफिस एरिया में लगा सकते हैं। और ये रॉक कर बुद्धा फेस शावर फाउंटेन का प्राइस इन भैया ने हमें तीन हज़ार बताया था। स्टैंड के साथ वाटर फाउंटेन का प्राइस इन भैया ने हमें छः हज़ार का बोला था, बाद में इन्होंने कहा कि हमें चार हज़ार तक के दे देंगे। इसके बाद हम गए इसकी साइड वाली शॉप पे, जहाँ पे हमने फ्लोर लैंप्स देखे विद जूट ड्रम। यहाँ पे इन्होंने हमें छोटे वाले का प्राइस बारह सौ बोला था और बड़े वाले लैंप का प्राइस इन्होंने हमें दो हज़ार बताया था।
इसके बाद यहाँ पे हमें कुछ खास देखने को मिल नहीं रहा था तो हम बाहर साइड निकल रहे थे। तभी हमें यहाँ पे छोटे वाले पॉट दिखाई दिए। तो जाते जाते हमने इस शॉप से ये छोटे वाले दो पॉट ले लिए थे, जो इन्होंने हमें सौ रुपये के दो दे दिए थे। और इसके साथ ही हमने यहाँ से इनकी ही शॉप से हमने अपने गार्डन के लिए गमले लिए थे, जो इन्होंने बड़े वाले गमले हमें साढ़े तीन सौ के बोले थे। बार्गेनिंग करने के बाद इन्होंने बड़े वाले गमले हमें डेढ़ सौ रुपये के दे दिए थे और छोटे वाले गमले का प्राइस इन्होंने हमें स्टार्टिंग में दो सौ का बताया था, लेकिन बाद में इन्होंने वो भी हमें सौ रुपये के दे दिए थे।
बस आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं हम अगली वीडियो में।